एक्सिस बैंक ने एक नया क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, जिसकी मैं बात करूंगा my zone credit card. यह credit card life time free credit card है, जिसकी मैं आज चर्चा करूंगा। इस क्रेडिट कार्ड को आप कैसे अप्लाई करना है इसका मैं फुल प्रोसेस बताऊंगा, बिना किसी डॉक्यूमेंट का आप इसको कैसे अप्लाई करके इसका अप्रूवल ले सकते हैं। तो आज का वीडियो बहुत कमाल का होने वाला है। इसमें मैं आपको एक एक स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा कि कैसे आप इसको अप्लाई करेंगे। अगर आप अप्लाई करते हैं अच्छे तरह से तो आपका कार्ड भी अप्रूवल हो सकता है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं और कैसे एक्सिस बैंक का my zone credit card को अप्लाई करना है इसका फुल प्रोसेस बताऊंगा। तो चलिए कंप्यूटर के स्क्रीन पर चलते हैं और इस प्रोसेस को जान लेते हैं। तो आज के वीडियो में आपको बताऊंगा यह कार्ड अभी ऑफर चल रहा है इस मंथ में। अगर सितंबर मंथ में आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करते हैं तो यह कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री मिलेगा। इसके बाद पता नहीं एक्सिस बैंक क्या करेगा, लाइफ टाइम देगा या उस पर कुछ चार्जेस लगाएगा। तो चलिए मैं इसको आज के वीडियो में आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप इसको अप्लाई करके इसका अप्रूवल ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, डायरेक्टली क्लिक करके आप इस लिंक पर आ जाइएगा। इसमें आपको क्या क्या डिटेल डालना है, पहले कस्टमर नेम यानी आपके जो पैन कार्ड पर वही नाम यहाँ पर डालिएगा। आपको उसके बाद अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, यहाँ पे ईमेल आईडी डालना है और अपना एड्रेस यानी एड्रेस का जो पिन कोड है उसको डाल करके सिंपल से आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए जब कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको रिडायरेक्ट रिडायरेक्ट करके सीधे आपको एक्सिस बैंक के यहाँ पे पेज पे लेके आएगा। तो यहाँ पे आपसे एक क्वेश्चन पूछेगा, are you exist customer. अगर आप यस करते हैं तो आपको अच्छा खासा चांसेस हो जाता है। अगर आपके पास ऑलरेडी एक्सिस बैंक का कोई क्रेडिट कार्ड है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, या नो अगर नहीं भी है तो भी अप्लाई कर सकते हो। इसमें एडिशनल कुछ डिटेल डालना होता है। तो मैं क्रेडिट कार्ड ऑलरेडी मेरे पास क्रेडिट कार्ड है बट मैं नो करके ही अप्लाई करूंगा क्योंकि मुझे लिमिट कुछ ज़्यादा ही चाहिए, इसलिए मैं नो करके अप्लाई करूंगा इस क्रेडिट कार्ड को। ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सिस्टम आप यस करेंगे तो आपको डायरेक्ट यहाँ पे यस करने में यही एक ऑप्शन आता है कि यहाँ पे आपको अपना कस्टमर आईडी वगैरह डाल करके सीधे लॉगिन करके उसमें आ, मतलब आ, मतलब जल्दी चांसेस हो जाता है आपको क्रेडिट लिमिट अप्रूवल कराने के लिए। तो यहाँ पे मैं एग्जिस्टिंग कस्टमर ही करूँगा, ऑलरेडी मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ तो आपको सिंपल सा इसी पे क्लिक कर लेना है। तो मैं यस कर लूँगा। यस करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपल सा आपको अपना मोबाइल नंबर, अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल करके नेक्स्ट करना होता है। तो मैं यहाँ पे सिंपल सा, ये आप एग्जिस्टिंग कस्टमर के लिए भी ऑफर है, यहाँ पे आप डायरेक्टली यस करेंगे तो आपको अपना ऑलरेडी अगर आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड है तो यस करेंगे, नो भी करेंगे तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑलरेडी मैं एग्जिस्टिंग कस्टमर हूँ तो यहाँ पर मैं डाल दूँगा। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर आपको डालना है, अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर लेना। आपका जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, तो वह ओटीपी आपको सिंपल से यहाँ पे डाल करके यहाँ पे आपको कंटिन्यू कर लेना है। यहाँ पे ओ टी पी डालना है। ओ टी पी डालने के बाद यहाँ पे एग्री कर लेना है, इसको एग्री कर लेना है, टर्म्स को एग्री कर लेना है। एग्री करने के बाद I agree पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको please bank stop number if अगर आपके पास कोई एम्प्लॉय कोड है तो आप यहाँ पे डालिएगा, ये ऑप्शनल है, नहीं भी डालेंगे चलेगा। तो आपको सिंपल सा ओटीपी यहाँ पे डालना है, तो मैं यहाँ पे अपना ओटीपी डाल देता हूँ और ओटीपी डालना है और एग्री को एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करने के बाद आपको सिंपल सा सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। ये कुछ आपको सारा कुछ डिटेल्स हैं, इसको फिल कर लेना है। यहाँ पे नाम, अपना पैन कार्ड और डेट ऑफ बर्थ, अपना यहाँ पे कार्ड पे क्या नाम चाहिए, अपना मदर्स का नेम, यहाँ पे आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन, अपना ईमेल आईडी, अपना एड्रेस, आपको मैंने बताया रेसिडेंट एड्रेस, मतलब आपको जो रेसिडेंट एड्रेस है वो आपका सेम है, तो अगर आप नो करेंगे तो आपको एक एड्रेस करने के लिए पूछा जाएगा, यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले बटन पे सिंपल सा क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे आपको एक कुछ डिटेल्स पूछा जाए, सैलरीड हो या सेल्फ एम्प्लॉयड, तो आप सैलरीड वाले पे सिंपल सा क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नेट सैलरी पूछा जाता है, तो आपको नेट सैलरी यहाँ पे डाल देना है अपना नेट सैलरी। और एम्प्लॉय टाइप में आप कौन सा गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो, तो आप सिंपल सा प्राइवेट सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी एम्प्लॉयड सेक्टर होगा। यहाँ पे आपको सिंपल सा अपना कोड डाल देना है, प्राइवेट सेक्टर का जो भी कोड होगा, ऑक्यूपेशन कोड यहाँ पे select source of fund, salaries मुझे मिलती है, सेलेक्ट टाइप ऑफ इंडस्ट्री कौन सा यहाँ पे इंडस्ट्रीज है, तो यहाँ पे आपको इंडस्ट्रीज सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका इंडस्ट्रीज होगा यहाँ पे आपको सिंपल सा सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए सैलरी को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे नेट आपको एनुअल इनकम पूछेगा, अपना एनुअल इनकम डाल दीजिए, यानी एम्प्लॉय डिटेल आपको डालना है, कुछ अपना एम्प्लॉय डिटेल यहाँ पे डाल देना है। और डालने के बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे सिंपल सा क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए आपका my zone credit card आ चुका है। यहाँ पे देखिए आपका ज्वाइनिंग और एनुअल फीस यहाँ पे अभी जीरो है। अगर इस महीने के बाद अगर आप अप्लाई करेंगे तो इसका चार्जेस लगेगा। तो मैं सिंपल सा my zone credit card को ही सेलेक्ट करूँगा, जो भी आपको क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट करना है उस पर क्लिक कर लेना है। तो मैं सिंपल सा इसी क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट करूंगा, my zone credit card को। और कार्ड को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सिंपल सा आपको सबमिट वाले बटन पे सिंपल सा आपको क्लिक कर लेना। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका यहाँ पे कार्ड सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो गया, आपको यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको कुछ टाइम लगेगा, एक से दो दिन के अंदर आपका कार्ड प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद आपका कार्ड अप्रूवल हो जाएगा और जो भी आपने एड्रेस डाला होगा उसी पे कार्ड आपका डिलीवर्ड हो जाएगा बिना किसी डॉक्यूमेंट का। यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट आपको देने की ज़रूरत नहीं है, आप बिना किसी डॉक्यूमेंट का आप इस कार्ड को अप्रूवल करा सकते हैं। क्योंकि थोड़ा सा आपको ये चीज़ ध्यान रखना, बिना किसी डॉक्यूमेंट तभी आती है बात जब आपका थोड़ा सा सिविल स्कोर अच्छा होगा, यानी साढ़े सात सौ प्लस होगा, तो आपको कोई भी डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं होगा। क्योंकि ऑलरेडी मैं एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड यूज़ भी करता हूँ तो मुझे कोई भी डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं होगी, डायरेक्टली मेरा कार्ड अप्रूवल हो जाएगा। तो इस तरह से जाके आप एक्सिस बैंक के क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं और इसका अप्रूवल पा सकते हैं बिना किसी डॉक्यूमेंट का, अगर आपका अच्छा खासा सिविल स्कोर होगा तो। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।